बताने जा रहा हूँ सी टेट के लिए सबसे अच्छी बुक्स कौन कौन सी आती हैं। सी टेट के लिए, टैट के लिए, इन सब चीज़ों के लिए बेस्ट बुक अगर आपको ख़रीदना है तो मैं आपको बता देता हूँ। इसको तो मैं दो से तीन बार पढ़ चुका हूँ और ये बहुत अच्छी बुक है सी डी पी के लिए। जिसको सी डी पी के लिए बुक चाहिए तो ये वाली बुक वो आराम से परचेज़ मार्केट से कर सकता है ईज़िली, और ज़्यादा महंगी भी नहीं है ये वाली बुक, ठीक है। तो ये वाली बुक आप ले सकते हो। तो अब मैं बताता हूँ, और दूसरी बुक है जो हमारी संस्कृत के लिए, जो संस्कृत के लिए है ये वाली है संस्कृत के लिए हमारे पास यूपी टेट के लिए संस्कृत विजय सर्व सर्वज्ञ भूषण, यही बहुत अच्छी संस्कृत ज्ञान गंगा इनका नाम है, ये देखो इनका। और इन्होंने काफ़ी अच्छी तरीके से इसमें बताया हुआ है। अगर इसको अगर किसी संस्कृत को विद्यार्थी को पढ़ना हो तो ये वाली बुक लेके ईज़िली आराम से संस्कृत का पेपर ईज़िली अच्छे मार्क्स ला सकता है, आराम से निकल जाएगा उसका पेपर। और तीसरी जो बुक है हमारी हिंदी, हिंदी के लिए तो मुझे तो लूसेंट से अच्छी बुक अभी तक कोई नहीं लगी। लूसेंट है और एक और है वो याद नहीं आ रही मुझे, लूसेंट बहुत अच्छी, इससे अगर तुमने हिंदी अच्छे से पढ़ ली तो इससे आराम से पेपर ईज़िली निकल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ईज़िली निकल जाएगा। और हिंदी की जो दूसरी बुक है वो आदित्य पब्लिकेशन की है, प्रयागराज, ये भी बहुत अच्छी बुक है। अगर आपने इसको पढ़ लिया, सच बोल रहा हूँ, आप इसमें पीसीएस तक का एग्ज़ाम हिंदी का अच्छा लेवल कर सकते, आ सकते हो। और ये तो खैर सी टेट का एग्ज़ाम है तो इतना ज़्यादा नहीं है, तो ये आराम से आप निकाल सकते हो, ईज़िली निकाल सकते हो। तो ये मैंने फ़र्स्ट पेपर के लिए कुछ बुक्स आपको बताई है। और ईवीएस के लिए अगर आपको जैसे पढ़ना है तो ईवीएस के लिए तो मैंने तो ईवीएस के लिए ये वाली देखी मैंने एनसीईआरटी की, इसमें पूरा एनसीईआरटी सिलेबस है इसमें, ठीक है। ये एनसीईआरटी की बुक्स है, ठीक है, ओम प्रकाश बिमला प्रकाश की। अगर आपने इससे पढ़ लिया तो आपका ईवीएस के पेपर मैं 99% बोल सकता हूँ कि आपका आराम से बहुत अच्छा पेपर जाएगा आपका, सच में। सी टेट के लिए सबसे अच्छी बुक है, अगर आप पर्यावरण की लेना चाहते हो तो ओम प्रकाश की ले सकते हैं, ठीक है। और और मैथ्स तो आप अपने मन से कर ही सकते हो। और मैंने और बुक्स देख ले रखी यूथ की जैसे हो गई, अगर आप इसका यूथ का प्रैक्टिस सेट लगा लेते हो पूरा तो इससे आपको बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। ये देख रहे हो इसमें पूरा बताया गया हुआ है पढ़ के, फिर उसके आंसर्स भी दिए गए हुए हैं इसमें। इस बुक में सारा है, इसमें इसमें पैडागॉजी भी है, हिंदी भी है, अंग्रेजी भी है, संस्कृत भी है, गणित भी है और पर्यावरण भी है। तो ये सबसे अच्छी यूथ पब्लिकेशन की सबसे अच्छी कंपटीशन की ये टैट सी टेट के लिए बहुत फ़र्स्ट पेपर के लिए, ठीक है, प्राथमिक स्तर के लिए सबसे अच्छी बुक, ये भी बहुत अच्छी बुक है, तो इससे भी मैंने पढ़ा है। और दूसरी बुक मैं आपको दिखाता हूँ ई वी एस का, जैसे मैंने ये यूपी टेट का प्रैक्टिस सेट खरीद रखा था ई वी एस का सी टेट के लिए, तो ये भी अच्छा है। परीक्षा दृष्टि बहुत अच्छा प्रैक्टिस सेट है, इसमें आराम से ईजिली आप आराम से लगा सकते हो, अपना अपना देख सकते हो कि कितने मार्क्स मैं ऑब्टेन कर पा रहा हूँ कि नहीं कर पा रहा हूँ। इसमें पूरा बाकायदे हर चीज़ दिया गया है, विश्व के प्रमुख भौगोलिक उपन्यास, तो आप इजीली आप इस बुक को भी खरीद सकते हो मार्केट से, फर्स्ट पेपर के लिए बता रहा हूँ मैं। और मैं ई वी एस इससे पढ़ लेता हूँ, एन सी आर टी की कक्षा छः की बुक है उससे भी मैं पढ़ लेता हूँ, कक्षा पाँच छः की एन सी आर टी, सात की आठ की, ये एन सी आर टी की जो बुक्स आती हैं ना C B S E board वाले रखते हैं, उनसे मैं ले आया था, तो इससे भी काफ़ी हेल्प मिल जाती है मुझे पढ़ने के लिए। तो आप भी इसको ईज़िली ख़रीद सकते हो, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। और एक और है मेरे पास, ये देखो पर्यावरण, हमारा पर्यावरण कक्षा सात के लिए है ये, ये एन सी आर टी की बुक है, तो इसको भी मैंने पूरी कवर अप कर चुका हूँ, एक बार देखो मैं पढ़ चुका हूँ पूरी, फिर मुझे रिवाइज़ करना है, मैं पॉइंटर वाइंटर लगा देता हूँ। जैसे कि देखो फिलअप है पेंसिल से, पेंसिल ये देखो हाईलाइटर यूज़ की कर रखा है मैंने, मतलब मैंने तो पूरी पढ़ रखी है, और जो मुझे इंपॉर्टेंट लगता है मैं उसमें हाईलाइटर का यूज़ कर देता हूँ। तो आप भी इजीली इसको ख़रीद सकते हो और आपको सी टेट में अच्छे स्कोर गेन करने 140 के अप्रॉक्सीमेट 140 से 145 आपका आराम से ईजिली आपका आ जाएगा। मैं इसका प्रॉमिस करता हूँ, अगर आपने इन बुक्स से पढ़ लिया तो। और मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ और कौन सी है मेरे पास, और परीक्षा दृष्टि की ये भी एक मैंने बाल मनोवैज्ञानिक वाली सी डी पी की मैंने ख़रीदी थी, तो परीक्षा दृष्टि की ये भी बहुत अच्छी बुक है, अगर आप ख़रीदना चाहो मार्केट से तो आप इसको भी ईज़िली ख़रीद सकते हो, ठीक है। और, और दूसरी बुक ये है हमारा प्रैक्टिस सेट लगाने के लिए, ये देखो सेट मैंने लगाने के लिए ख़रीद रखा था, मैंने कहा चलो लगा लेंगे, इसके मैंने काफ़ी लगा डाले हैं, एक बार और रिवीजन मार लूँगा इसका। और ये भी बहुत अच्छा, परीक्षा दृष्टि का ही सब चीज़ बहुत अच्छा लगा मुझे, मटेरियल बहुत अच्छा लगा, पूरा समझ में आता है इसका पूरा पूरा। और अगर दो आपको उसके लिए चाहिए, आपको सेकंड पेपर के लिए, तो सेकंड पेपर के यूथ पब्लिकेशन के लिए ये लिख सकते हो, नहीं नहीं फर्स्ट पेपर के लिए, सॉरी, ठीक है, वेरी वेरी सॉरी भाई, ठीक है, ये भी है फर्स्ट पेपर के लिए ही है, ठीक है। इसमें भी है बाल विकास शिक्षा शास्त्र, ये मतलब कि पूरा है, ये देखो, ये देखो सब चीज़ दिया गया है इसमें, एक एक चीज़ बताई गई है इसमें, आंसर इसमें बस पढ़ने के लिए है ये पूरा, कि आराम से आप इजीली पढ़ सकते हो। मतलब इसको अगर आपने पढ़ लिया तो मैं गारंटी से कह सकता हूँ आपके 145 कहीं नहीं गए हैं, आराम से आएंगे, ईजिली आएंगे, हंड्रेड परसेंट आएंगे यार, हंड्रेड परसेंट जब बोल दिया मैंने हंड्रेड परसेंट। अगर लेकिन हाँ ईमानदारी से आपको पढ़ना पड़ेगा, ये है आपको, लेकिन ईमानदारी से ऑनेस्टली आपको पढ़ना पड़ेगा। और अगर आप जीएस का पार्ट देखना चाहते हो तो जीएस के लिए तो इससे पढ़ लो लूसेंट से, ये भी बहुत अच्छी है। इसको अगर आपने मतलब पढ़ डाली जीएस तो जीएस इससे बाहर कहीं नहीं जाती। सी टेट और यूपी टेट में इसी से पूरी जीएस आती है, पूरी पूरी। तो आप गाइज इसी से मैं तो यही सजेस्ट करूँगा कि आप इन्हीं बुक्स का सहारा लेके आराम से अपने प्रिपरेशन, अब दिसंबर में एग्ज़ाम होगा I think मेरे हिसाब से, तो आप गाइज इसको इससे आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। और मैं तो चाहता हूँ कि भाई लोग सबका आप लोग का एग्ज़ाम एग्ज़ाम क्रैक हो। तो गाइज़ बस इतना ही मैं आपको बताना चाहता था। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिएगा और शेयर भी करिएगा और सब्सक्राइब प्लीज़ कर देना यार। एक तो देखो इतना अच्छा अच्छा चीज़ मैं बताता हूँ तुम लोगों को कि बिल्कुल कहीं जाने की ज़रूरत ही नहीं है कि कोचिंग में जाने की ज़रूरत हो या कहीं भी जाने की, तुम घर में बैठे ही अगर तुमने पढ़ लिया तो ये समझ लो 140 145 ईज़िली आपके आएंगे, ईज़िली जिसे कहते हैं आराम से। काफ़ी दोस्तों ने मेरे 145 गेन किया और मैंने तो खुद किया है यार, इसलिए मैं बोल रहा हूँ यार कि तुम इन सब बुकों का यूज़ करके तुम ईज़िली ला सकते हो और हाई स्कोर ला सकते हो तुम, ठीक है दोस्तों। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार भाई के लिए लाइक कर देना, ठीक है भाई, और सब्सक्राइब भी कर देना चैनल को। So guys thank you, bye bye. फिर अनदर वीडियो के लिए हम कुछ नई चीज़ बताऊंगा पढ़ाई से रिलेटेड, ठीक है। तो बाय बाय दोस्तों।